त्रवेनी की कत्रा करती है गर्मे नहीं लगा है कई लोग इतने चतुर होते हैं कि घर में त्रवेणी लगा लगा लिया तो ये त्रवेणी का पोधा होता है ये बाहर होना चाहिए धर के अंदर नहीं होना चाहिए हां आउले का पेड़ा पदाँ चोटा लगाओ गोगे तोड़ा समय तक जब तक पीपल बड़ा नहीं हो कि तब तक आप धर के अंदर लगा सकते हो पर पीपल बड़ा हो जा और उसकी च्छाय आपके सिर पर आने लगे तो फिकाल को घर में रखना उसको बाहर लगाना है आउले का पोधा चोटा हो उसकी चाया ना पड़े तब तक पूजन की लगा लो मना नहीं है पर बाद में जब चाया सिर्पे आने लगे तो बड़को भी आपको बाहर लगाना पड़े कर दो औहली का पोधा ये जो घर के अंदर अपलगा सकते छमी जाते हैं तर्शमी का पोधा घर में लगा सकते हैं पर पड़कन बड़ा बड़ा वह जाए तो भी हो इसbound कोप ईसको अ जोटा हे तक पर निदेदा में कि बड़ा विपल और आउले कि तर्वेणी आप गमने के अंदर नहीं कि आपक है क्गमले के अंदर कई माताओं क्याथ अंदर एवि सब्स्वेण नहीं करता पाण कि तर्वेणी पर का लगाने तौक गर के अंदर क्यों कि शिव महापुरान की कथा में इस पश्ट कहा गया जहां त्रवेणी का पोधा गमले के अंदर होता है वहां उस इस्थान पर महाराज कहीं ना कहीं किलेश का भाव होता है उस गर में शांती नहीं होती उस्तावी व्याख्यान गरून पुराण में कहा गया क्या वर्णन किया गरून पुराण में कि जब जीव आत्मा को लेकर आया जाता है सारे सुख दुख सब भोगने के बाद में कुछ समय के लिए उसको पित्र लोक में जब लाया जाता है तब पित्र लोक में आने का जो प्रविश द्वार है उस द्वार में जब जीव आत्मा सारे दुख भोग कर तकलीप भोग कर वो जीव आत्मा जब प्रविश करती है तो उसको लगता है कि यहां पर फिर मुझे कहीं तकलीब का नुबहों होगा, तो वो अंदर प्रविष नहीं करती है, त्रवेणी का जो पोधा होता है, उसी पोधे के नीचे वो जीव आत्मा कुछ देर विष्राम कर लेती है, इसलिए शिव महापुराण करती है, त्रवेणी बाहर पूजी जांई, त्रवेणी बहार लगए पर त्रवेणी का पोधा घर के अंदर गंबले में रहेगा जीवार्तमाओं को जैसे दुख का बहान होता है तो विश्रांती लेते हैं तो आहूत पितर वासुक जो प्रेत योनी में भटकने वाले विजीव होते हैं वो त्रवेणी के नीचे कुछ समय के लिए विश्राम लेते हैं महारणतरर में और गनेश पुरान के अंदर इस बहुत संदर प्रसंग का गया है आलस प्रसंग को तुड़ा बढ़न करेंगे गए पुरान के पुन सी दुरबा किस चीज़ के लिए लाग देया कि तो गनेश कुरान में शभी के बढ़नं अक्षत के पांच दाने और पीपल के दो पत्ते उसमें डाल कर समी के पेड़ के उपर उस जल को समर्पित करकर आप अपनी कामना बोलकर जिस कारे के लिए जाते हैं वो कारे मात्र तीन दिन में सफल हो जाता है और तीन दिन लगतो गड़ेश पुरा चमी पत्र का खा कि समि का जो पोधा आपको कहा था बेल पत्री मात्र पार्वति के ने नुशू से प्रकट उई रुद्राप्छ का पौधा संकर भगवान के ने न शूड़ प्रकट प्रकट हुआ और चमी का जो पोधा वो उम्मा और तो माता परवती बावन आउतार माता परवती के हुए उसमें एक आउतार माता परवती का उमा उतार है तो उमा उतार जब माता परवती का हुआ था तो उसके साथ में शंकर भगवान को महेश्वर आउतार लेना पड़ा शंकर जी की ज़ना धारी का मुख उत्तर का होना चाहिए घर में भी अगर शंकरभगवान का शिटलिंग रखते हैं अपन तो शंकर जी की जो जलाधारी का मुख होता है वो उत्तर का होना चाहिए उत्तर बगवान को जब भी बेलपत्र आप शिवलिंग पर समर्पित करते हैं तो यह घंडी का मुख आप जहां बेटकर कर रहे हो आप उधर बेटे हो इधर बेटे हो जहां तुम बगवान संकर के सामने बेटे हो इस दंडी का मुख तुम जिस जगहां पर बेटकर बेलपत्र समर्पित कर रहे हो तुम जिस जगहां बेटकर बेलपत्र चणा रहे हो तुम जिस जगहां बेटकर बेलपत्र को भगवान शिव को समर्पित कर रहे हो तुस दंडी का मुख आपके ठीक विप्रित्ता के भाव म होना चाहिए भगवान शंकर को जहां बेठ कर चढ़ाओ डंडी का मुख निकत लिकाम मारग जब शमी पत्र भगवान संकर को समर्पित करो तो शमी पत्र की डंडी का भाग आपकी और होना चाहिए बेल पत्र की डंडी विप्रिता भाव और शमी पत्र की डंडी का भाव शमी पत्र की जो डंडी होती उसका भाग अपनी और होना चाहिए ये बट केश्र महादेव कोई साध दालत में चल रहा है नहीं निपट रहा बढ़के पेड़ के नीचे शिवलिंग का निर्मान करें और शिवलिंग का निर्मान करकर पूजन करकर जी का घरत का दिया लगा कर दही चड़ाएं उस दही को वापिस हास से चम्मज से चम्मज में निकाल लीजिए उस दही हो रख लो शिवजी की पूजन अर्चना करकर भगवान भोले नात के शिवलिंग का भी सरजन करिया हो दही जो चम्मज में निकाला है उसको ईक रुमाल में लगा लीजिए चाये स्रस्तिक बना लो चाये छापा लगा लो बिंदी लगा लो उस रुमाल को जिस एक्जाम में बेठ रहे हो उसमें जेब में रखतर ले जाई है अदालत जा रहे हो तो उसको अपनी जेब में रखतर लेकर जाई है मारत बटकेश्वर महादेव का उजन बटकेश्वर महादेव का इस्मरण बटकेश्वर महादेव की अराधना बटकेश्वर महादेव का नाम जाप बटकेश्वर महादेव की अर्चना फल दे दे बटकेश्वर झाल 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 झाल